अगर आप SIP करते हो तो आपके साथ निश्चित धोखा होने वाला है। अगर आप ये ख्वाब संजो के बैठे हो कि आपका SIP आपको भविष्य में एक करोड़ रुपए देने वाला है, तो वो एक करोड़ रुपए नहीं मिलने वाला है, मिलेगा बहुत कम। ये धोखा निश्चित होगा, सबके साथ होगा, जितने जितने भी लोग SIP Mutual Fund में Invest करने वाले हैं। अब आप कहोगे कि आप ही ने सजेस्ट किया है भैया Mutual Fund SIP के ऊपर इतने सेशंस किए हैं किए हैं, बट उसमें थोड़ी सी स्मार्टनेस दिखानी है। हमें SIP नहीं करना सर, Smart SIP करना है। ये बात मैं पहले भी कर चुका हूं, लेकिन बहुत फ्रीक्वेंट नहीं करा है। आज जोर दे करके पूरा सेशन बस इसी के ऊपर हम बात करने वाले हैं कि सर SIP नहीं करना है, Smart SIP करना है। वो Smart SIP आपको वो दिला सकता है जो आपकी एक्सपेक्टेशन है, लेकिन SIP कभी भी वो नहीं देगा जो एक्सपेक्टेशन ले करके, जो सोच करके आप SIP में Invest कर रहे हो। तो आज के सेशन में हम बात करेंगे डबल your SIP return, अपने SIP Return को दो गुना कैसे करें, उस धोखे से बचे कैसे। और एक और सवाल का जवाब आज के सेशन में हम देंगे। मुझसे किसी ने पूछा कि अगर एक 20-22 साल का लड़का अभी भी कामकाज शुरू कर रहा है तो उसका पहला इन्वेस्टमेंट SIP ही होना चाहिए या कुछ और होना चाहिए? जिसे स्टॉक मार्केट की कोई समझ नहीं है, इन्वेस्टमेंट की ज्यादा समझ नहीं है, उसका पहला इन्वेस्टमेंट क्या होना चाहिए? तो आज उस बात का भी जवाब होगा, जवाब दूंगा। सर उसका पहला इन्वेस्टमेंट SIP नहीं होना चाहिए। मैं स्टॉक मार्केट की बात नहीं करूंगा, ना ही SIP होना चाहिए, ना Smart SIP होना चाहिए। उसका पहला इन्वेस्टमेंट कुछ और होना चाहिए, जो आज के सेशन में हम वो भी बात करेंगे। ठीक है सर, तो हम बात करने वाले हैं आज डबल your SIP return. सबसे पहले चीज एक चीज समझिए सर, जितने भी लोग SIP में Invest करते हैं, दो तरह के इन्वेस्टर होते हैं, एक passive investor, active investor. Passive income, active income आपने सुना होगा, वैसे ही पैसिव SIP इन्वेस्टर और एक्टिव भी होता है। फर्क क्या है, जो पैसिव SIP इन्वेस्टर होता है ना, वो अपने काम धाम में व्यस्त है, उसको stock market, mutual fund, SIP इन सब के लफड़े में ज्यादा पड़ने की जरूरत नहीं है, उसको बार बार ट्रैक नहीं करना है। उसने एक बार फिक्स कर दिया है कि मेरे महीने मंथली मेरे अकाउंट से 500, 1000 या 5000 जितने का भी SIP उसने करा है वो कटता रहे, बाकी वो कैसा जा रहा है नहीं जा रहा है मुझे पता नहीं, क्योंकि जिसने SIP करवाया है उसने उसको ये बोल दिया है कि भैया लॉन्ग टर्म में ये ग्रो होगा ही होगा, अप डाउन अप डाउन चलता रहता है, तो उस अप डाउन की आपको चिंता करनी करनी नहीं है, लेकिन लॉन्ग टर्म में बढ़ेगा ही बढ़ेगा, 12 से 15% या 16% भी मिल सकता है, इतना रिटर्न आपको मिलेगा। तो इसलिए वो टेंशन फ्री होकर के हर महीने SIP के लिए अपने बैंक से पैसा कटवा रहा है और अपने काम धाम में मस्त है। उसको कहते हैं sir passive SIP investor, passive पूरी तरीके से पैसिव। एक्टिव SIP इन्वेस्टर वो होता है जो समय समय पर अपने SIP को देखता रहता है। अच्छा, एक्टिव SIP इन्वेस्टर मैं उनको भी नहीं कह रहा जो अभी तो SIP किया, अभी हजार पांच हजार रुपए महीना कटना शुरू हुआ और डेली बेसिस पे अपना Angel One खोल करके देख रहा है कि भैया क्या आया, क्या, कितना बड़ा, कितना बड़ा, कितना बड़ा। वो एक्टिव भी नहीं है।
वो बेवकूफ SIP इन्वेस्टर है, उसका तो कुछ होना ही नहीं है। वो डेली बेसिस पे देखेगा अरे आज घट गया, आज बढ़ गया, आज बढ़ गया, वो 30 साल 40 साल तक जा ही नहीं सकता। वो 2-3 महीने में अपना SIP तोड़ देगा। एक फैक्ट ये भी है सर, मैक्सिमम SIP इन्वेस्टर अपने SIP को 6 महीने के अंदर अंदर तोड़ देते हैं। 6 महीने के अंदर अंदर तोड़ देते हैं, क्योंकि वो ये दूसरी वाली कैटेगरी होते हैं। डेली बेसिस पे ट्रैक करना वो तो बेवकूफ है, वो तो करना ही नहीं चाहिए सर। अगर आपको डेली बेसिस पे ग्रोथ देखनी है तो स्टॉक मार्केट की ग्रोथ देखो, थोड़ा स्टॉक मार्केट की समझ बढ़ाओ, लेकिन वो नहीं है। फिर भी आप एक्टिव SIP इन्वेस्टर बन सकते हो। एक्टिव SIP इन्वेस्टर वो लोग होते हैं जो महीने में या 2-3 महीने में या 4 महीने में स्टॉक मार्केट के इंडेक्स को फॉलो करते हैं। इंडेक्स कहने का मतलब आप सिर्फ गूगल में अगर ये लिखो कि निफ्टी शेयर प्राइस, या आप जो भी ऐप यूज करते हो, Angel One यूज करते हो, ग्रो यूज करते हो, जीरोधा यूज करते हो, जो भी यूज करते हो, उसमें आप सिर्फ इंडेक्सेस की ग्रोथ अगर देखते रहो कि आज कितना बढ़ा, आज कितना डाउन हुआ, तो आपको यह पता चलता है स्टॉक मार्केट अभी ग्रो कर रहा है या डाउन हुआ है, आगे बढ़ा है या नीचे गिरा है, ये आपको समझ में आता है। उसी के बेस पे आप अपनी SIP को एक्टिवली मैनेज कर सकते हो, जिसकी वजह से आपका जो Return है वो डबल, ट्रिपल या उससे भी ज्यादा हो सकता है। देखो, कई लोग इसमें यह कहते हैं कि जब मार्केट डाउन होना तो अपनी SIP में इन्वेस्टमेंट बढ़ा दो। मान लो आपका 5,000 रुपए हर महीना कट रहा है, तो मार्केट जब 10%, 15%, 20% गिरे गिरे तो आप 2-3 हजार एक्स्ट्रा डाल दो, 10-12 हजार एक्स्ट्रा डाल दो, 15-20 हजार एक्स्ट्रा डाल दो, आपकी जितनी कैपेसिटी है वो इंडेक्स देख करके आपको समझ में आ जाता है कि अभी 10% गिरा है, 5% गिरा है, कितना भी गिरा है, ठीक है ना। ये बात बिल्कुल सही है, इससे मैं भी अग्री करता हूं। लेकिन दूसरी वाली बात से मैं अग्री नहीं करता, जो कुछ लोग कहते हैं मार्केट अगर बढ़ा हुआ है, टॉप पर है, तो इन्वेस्टमेंट को कम कर दो। अगर आप 5,000 रुपए महीना डाल रहे हो तो 3,000 रुपए कर दो, 2,500 रुपए कर दो, 2,000 रुपए कर दो। सर ये बात सरासर गलत है, मैं इस चीज को नहीं मानता। कारण क्या है सर? SIP एवरेजिंग का गेम है। SIP सेफ क्यों है? SIP लॉन्ग टर्म में Return देता ही देता क्यों है सर? एवरेजिंग की वजह से। मार्केट जब अच्छा परफॉर्म कर रहा है, मार्केट जब अच्छा जा रहा है, तो आपको नो डाउट SIP अच्छा Return देगा। लेकिन मार्केट जब अंडर परफॉर्म कर रहा है, जब डाउन है, गिरा हुआ है, उस वक्त भी जहां स्टॉक्स आपको कम Return दे रहे होते हैं, SIP आपको अच्छा Return दे रहा होता है। कारण यही है सर कि SIP एवरेजिंग पर काम कर रहा होता है। एवरेजिंग का गेम आपको पता है, हम बता चुके हैं आपको। एवरेजिंग का मतलब छोड़ो, बता चुका हूं मैं लास्ट सेशन में भी, ईटीएफ वाले सेशन में, अब दोबारा नहीं बताऊंगा। तो एवरेजिंग पे काम करने की वजह से डाउन मार्केट में भी SIP अच्छा परफॉर्म करके Return आपको देता है। तो आप अगर ये करोगे कि अच्छे वाले मार्केट में, अच्छे समय में SIP का इन्वेस्टमेंट कम कर दोगे, बुरे समय में SIP का Return बढ़ा दोगे तो एवरेजिंग का आपको कम फायदा मिलेगा, Return आपका घटेगा। तो इसलिए ये तो कभी ही मत करो, गलती से भी मत करो कि जब मार्केट अच्छा चल रहा है, टॉप पे चल रहा है, तो आप अपने इन्वेस्टमेंट को घटा दो ना। घटाना कभी नहीं है, बढ़ाना है। जब खराब समय हो, मार्केट डाउन हो तो बढ़ाना जरूर है, लेकिन घटाना कभी भी नहीं है, ये बात जान लो। अच्छा, दूसरी चीज, एक चीज जो लोग कहते हैं कि अभी मार्केट टॉप पे है, अभी इन्वेस्टमेंट मत करो। सर पिछले एक डेढ़ महीने से आप देखो बीस हजार क्रॉस कर चुका है, इक्कीस हजार क्रॉस कर चुका है, सर गिरने का नाम ही नहीं ले रहा। लोग आस में बैठे हैं कि इक्कीस हजार सात सौ छह सौ चल रहा है तो भैया बीस हजार आएगा तो हम Invest करेंगे। सर आपको क्या पता वो इक्कीस हजार से बाईस हजार चला जाए, तेईस हजार चला जाए, चौबीस हजार चला जाए, और भविष्य में तो निश्चित ही जाना है। स्टॉक मार्केट में कोई ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकता सर कि मार्केट किस वक्त गिरेगा या गिरेगा ही गिरेगा, ये प्रेडिक्शन मुश्किल है। अच्छा, क्रैश तय है, एक क्रैश तय होता है पांच छह साल या दस साल के अंदर एक बार क्रैश तय होता है, मार्केट गिरता है, लेकिन कब वो नहीं पता। आज अगर साढ़े इक्कीस हजार पे मार्केट चल रहा है तो हम सोच के बैठे हैं कि बीस हजार होगा तब हम इन्वेस्टमेंट शुरू करेंगे। सर वो साढ़े इक्कीस, साढ़े बाईस चला जाएगा, तेईस चला जाएगा, चौबीस चला जाएगा, ये पॉसिबिलिटी है, और लेकिन बीस पे ना है, फिर तो आप इन्वेस्टमेंट करोगे ही नहीं दो चार पांच साल तक, फिर तो आपका इन्वेस्टमेंट का टाइम खराब हुआ। तो इसलिए ये सोच के बैठना कि अभी मार्केट टॉप पे है, अभी इन्वेस्टमेंट ना करें, ना, आपको नहीं पता सर वो टॉप पे है, अभी क्या पता और अगला टॉप आने वाला हो, क्या पता अगले और ग्रो होने वाला हो, आपको नहीं पता ना। तो दूसरी ये सोच भी गलत है कि भी मार्केट टॉप पे है अभी इन्वेस्टमेंट नहीं करना, ये सोच के कोई इन्वेस्टर ये सोच करके नहीं करता, ठीक है। तो ये समझ में आया सर, एक्टिव SIP इन्वेस्टर ये होता है कि समय समय पर मार्केट को ऑब्जर्व करता रहता है। मार्केट अगर डाउन है तो अपनी इन्वेस्टमेंट बढ़ाता है, लेकिन मार्केट अगर अप है तो अपनी इन्वेस्टमेंट घटाता नहीं है, ठीक है। अब बात करेंगे Smart SIP इन्वेस्टर कौन होता है, मगर उससे पहले थोड़ा सा मैं आपको सच्चाई से वाकिफ कराना चाहता हूं कि हमें Smart SIP की जरूरत क्या है, क्यों हमारे साथ SIP में फ्रॉड होगा, धोखा होगा, स्कैम होगा, निश्चित होगा, जो एक्सपेक्टेशन हम लेके चल रहे हैं वो नहीं मिलने वाला। दिखाता हूं सर, SIP कैलकुलेटर मैंने खोल लिया, गूगल में सर्च करोगे आप SIP कैलकुलेटर, बहुत सारे खुल जाएंगे। यहां पे देखो सर, पांच हजार रुपए मैंने अमाउंट डाला हुआ है, ठीक है। पंद्रह परसेंट मैं एक्सपेक्टेड Return ले रहा हूं जो SIP में मिल जाता है। इन्वेस्टमेंट पीरियड मैंने चालीस साल ले लिया है, आप यहां पे तीस साल करो, बीस साल करो, अपनी मर्जी, लेकिन कोई भी Mutual Fund SIP मिनिमम पंद्रह साल से नीचे तो मत करना, क्योंकि SIP का फायदा लॉन्ग टर्म में मिलता है, कंपाउंडिंग का फायदा आपको लॉन्ग टर्म में मिलता है। लोग इस बात से भी कंफ्यूज रहते हैं कि ज्यादा पैसा अगर SIP में हम डालेंगे तो ज्यादा Return मिलेगा, गलत बात। पूरा एक डिटेल सेशन हमने इस पर भी कर रखा है। मैं क्या करूं, मुझे खुद ही नहीं याद है क्या थंबनेल है, क्या टाइटल है। आप देखोगे ना तो आपको मिल जाएगा, ढूंढना उधर financial planning Sagar Sinha financial planning search करना, कई सारे सेशन होंगे, उसमें से कोई मिल जाएगा आपको।
सर कंपाउंडिंग समय का खेल है, जितना ज्यादा आप कंपाउंडिंग को समय दोगे वो आपको बेहतर Return निकाल करके देगा। ज्यादा इन्वेस्टमेंट मैटर नहीं करता, ज्यादा समय मैटर करता है। तो इसलिए 15 साल से ऊपर की ही SIP करना, उससे कम तो करना नहीं। हमने अगर 40 साल का ले रखा है यहां पे समय, तो सर ये जो Return तकरीबन बन के आता है पांच हजार रुपये मंथली इन्वेस्टमेंट, 15% मैं सीएजीआर मान रहा हूं, और 40 साल, तो 40 साल के बाद जो Return बनता है सर लगभग साढ़े पंद्रह करोड़ रुपए बनता है। हमारा इन्वेस्टेड अमाउंट सिर्फ 24 लाख रुपए है, हमने अपनी जेब से सिर्फ 24 लाख रुपए दिए हैं, लेकिन जो बदले में हमको मिलेगा साढ़े पंद्रह करोड़ मिलेगा सिर्फ महीने का पांच हजार रुपए देने के बदले। लेकिन क्या सच में साढ़े पंद्रह करोड़ मिलेगा? ना, झूठ है, यही तो स्कैम है। साढ़े पंद्रह करोड़ सच में नहीं मिलेगा। आपको साढ़े पंद्रह तो पंद्रह तो मिल जाएगा, चौदह तो मिल जाएगा ना, चौदह नहीं मिलेगा, साढ़े बारह, साढ़े तेरह, तेरह, बारह, कुछ नहीं मिलेगा सर। दस करोड़ भी नहीं मिलेगा, दस करोड़ छोड़ो, नौ करोड़ भी नहीं मिलेगा, आठ करोड़ भी नहीं मिलेगा, पांच करोड़ भी नहीं मिलेगा। ये क्या बात हुई? आप कह रहे हो यहां साढ़े पंद्रह करोड़ दिखा रहा है और पांच करोड़ भी नहीं मिलेगा। हाँ जी, पांच करोड़ भी नहीं मिलेगा। यही तो स्कैम है, <laughs> यही स्कैम है। हालांकि स्कैम इसको कहना गलत है क्योंकि ऑफिशियली तो सब कुछ जाहिर है, हमें नहीं पता होता, तो हम अपनी नादानी की वजह से वो करने वाले हैं। सस्पेंस बन रहा है क्या? चलो अभी रिवील करता हूं सर। ये है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन ये आपको साढ़े पंद्रह करोड़ नहीं देने देगा, या आपको पांच करोड़ भी नहीं देने देगा। ये क्या महंगाई दर, महंगाई दर आपको पता है ना, हर साल महंगाई दर, महंगाई बढ़ती रहती है। आज अगर हमारे घर का खर्चा पच्चीस हजार रुपए महीना में चल रहा है तो अगले साल सर पच्चीस हजार नहीं चाहिए होगा, हो सकता है तीस हजार चाहिए होगा या पैंतीस हजार चाहिए होगा। सर 2003 में, ये बात लाइन में कई बार बोल चुका हूं, 2003 में मैं बाइक में पेट्रोल भरवाता था तीस रुपए में एक लीटर। आज के समय में गाड़ी में पेट्रोल भरता है सर सौ रुपए से ऊपर देना पड़ता है एक लीटर के लिए। पेट्रोल तो वही एक लीटर है, लेकिन उसकी कीमत बढ़ती चली गई, इसी को कहते हैं महंगाई। हर साल मेडिकल इन्फ्लेशन सर चौदह परसेंट पंद्रह परसेंट के आसपास है। तो आज अगर किसी बीमारी का इलाज हॉस्पिटल में इलाज कराने में किसी को एक लाख रुपए का खर्चा है सर, अगले साल एक लाख पंद्रह हजार रुपए देना पड़ेगा सेम बीमारी सेम इलाज कराने के लिए। ठीक है, तो ये महंगाई है। अच्छा, जब बात हम चालीस साल की कर रहे हैं तो चालीस साल का सर कंपाउंडिंग करके देखो, इधर भी कंपाउंडिंग होगा, इधर भी कंपाउंडिंग होगा। जो कंपाउंडिंग आप रिटर्न्स में देख रहे हो वही कंपाउंडिंग इन्फ्लेशन में भी देखना होगा। यहां पे ऑप्शन है सर, हम अगर इसको यस कर दें तो इन्फ्लेशन एडजस्ट करके हमारे को अमाउंट दिखाएगा। मतलब जो साढ़े, देखो बैंक में तो साढ़े पंद्रह करोड़ आएंगे, लेकिन वो साढ़े पंद्रह करोड़ की औकात साढ़े पंद्रह करोड़ नहीं होगी। यस अगर हमने कर दिया और कैलकुलेट किया तो अब देखना सर, दो करोड़ कहां साढ़े पंद्रह करोड़ और एक कहां दो करोड़। हाँ जी, यही तो खेल है। अच्छा, इसका बचने का उपाय भी है, इससे बचेंगे, उपाय बताऊंगा, सिर्फ समस्या नहीं समाधान भी बताऊंगा। तो यानी कि हमारे बैंक में आएंगे साढ़े पंद्रह करोड़, टैक्स कट के कम होगा, लेकिन हमने लमसम मान लिया, चलो पंद्रह करोड़ मान लिया, टैक्स कटेगा, एक्सपेंस रेशियो और बहुत सारी चीजें जो चीजें लगती हैं, मेजर तो टैक्स ही है, एक्सपेंस रेशियो तो हर साल ही जा रहा है। तो पंद्रह करोड़ भी अगर हम माने हमारे पास आ रहा है, तो उस समय पंद्रह करोड़ की औकात क्या है सर? ये है औकात दो करोड़। इन्फ्लेशन, अच्छा ये इन्फ्लेशन छह परसेंट के आसपास से एडजस्ट किया है, यहां पे देखो लिखा है। और आपको बता दूं ये सरकारी आंकड़ा है छह परसेंट, हर चीज में महंगाई छह परसेंट नहीं है, ये छह परसेंट एवरेज करके दिया हुआ है, यहां भी एवरेजिंग करी गई है। सर मेडिकल में जैसा आपने बाद में बात किया अभी पंद्रह परसेंट इन्फ्लेशन है, हर साल पंद्रह परसेंट बढ़ता है। अगर खाने की चीजें चावल दाल ये सब में देखो तो तकरीबन आठ नौ परसेंट के आसपास महंगाई है। सर हर सेक्टर में अलग अलग टाइप से महंगाई है, इसने एवरेज करके बोला है छह परसेंट, यानी कि कई जगहों पे हमें ज्यादा भी देना पड़ेगा ना, तो दो करोड़ भी ना हो सकता है, क्या पता हमें एक साठ मिले या डेढ़ करोड़ मिले। तो कहां हम पंद्रह करोड़ की एक्सपेक्टेशन पाले बैठे हैं, लेकिन मिलेगा हमको सिर्फ डेढ़ करोड़, मिलेगा तो पंद्रह, उसकी औकात डेढ़ के बराबर होगी, कहने का मतलब ये है। तो फिर SIP तो फालतू है, फिर क्या करें हम, छोड़ दें क्या? ना, छोड़ना भी नहीं है सर, छोड़ना भी नहीं है, करना तो है ही है, करना तो है ही है। समाधान बताता हूं समाधान क्या है, लेकिन उस समाधान से पहले दूसरे सवाल का जवाब देता हूं जो शुरुआत में हमसे हमने पूछा। बीस बाईस साल का लड़का अगर अभी जॉब शुरू कर रहा है या कमाई शुरू कर रहा है किसी भी तरीके से, तो उसका पहला इन्वेस्टमेंट क्या SIP ही होना चाहिए, जहां वो स्टॉक मार्केट के बारे में ज्यादा नहीं पता। अच्छा, स्टॉक मार्केट जानता है फिर भी क्या पहला स्टॉक इन्वेस्टमेंट स्टॉक मार्केट में या SIP होना चाहिए या कुछ और होना चाहिए? सर पहला इन्वेस्टमेंट होना चाहिए उसका खुद पर, खुद की जिंदगी को सिक्योर करना। यानी कि आप जो पैसा कमा रहे हो, अगर कल को किसी वजह से आप ही ना रहे, भगवान ना करे ऐसा हो, तो परिवार का क्या होगा, परिवार में पैसे कहां कैसे जाएंगे? तो उसके लिए sir insurance is your first investment. और इंश्योरेंस में भी कई तरह के इन्वेस्टमेंट है, कई तरह के इंश्योरेंस है, मैं सबको साइड करता हूं, सबसे पहले लेके आता हूं सर Term Insurance. तो आपका पहला इन्वेस्टमेंट या आपके बाल बच्चे जिसको भी जानते हो सर पहली कमाई शुरू कर रहा है, उसका पहला इन्वेस्टमेंट अगर कुछ होना चाहिए तो Term Insurance होना चाहिए। अच्छा, Term Insurance की बात अभी ले आए तो यहां पे दो बेसिकली कंफ्यूजन होते हैं जहां Term Insurance की हम बात करते हैं। एक तो कौन सा Term Insurance और दूसरा इसका पॉलिसी टर्म। साठ साल के ले लें, अस्सी साल के ले लें, पचास साल के ले लें, लोग यहां पर ज्यादा प्रीमियम पे कर देते हैं, उनकी जेब से ज्यादा पैसा निकल जाता है उस चीज के लिए जिसका फायदा वो नहीं लेने वाले।
तो सही चीज, सही प्रीमियम देने के लिए, सही टर्म लेने के लिए आपको मैं ले आता हूं अभी पॉलिसी बाजार की स्क्रीन पर। सॉल्यूशन भी बताऊंगा अभी जो हमने प्रॉब्लम क्रिएट करा, बट पॉलिसी बाजार की स्क्रीन पर मैं ले आया। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में आपको और कमेंट सेक्शन में दे रखा है, आप ये कैलकुलेट कर सकते हो जो भी मैं आपको करके दिखाने वाला हूं। सर लाइफ कवर अगर हम एक करोड़ रुपए लेते हैं, अगर हमारी लाइफ ना रहने के बाद एक करोड़ हमारी फैमिली को चला जाए, ऐसा हम चाहते हैं, तो सर महीने का लगभग आठ सौ रुपए पर मंथ हम दे रहे हैं। ठीक है, अलग अलग कंपनियां हैं यहाँ पे। बड़ी समस्या मैंने क्या बोला, सही कौन सा है, कैसे चुने। तो एक बड़ा पैरामीटर होता है सर क्लेम सेटलमेंट रेशियो। अगर हम इस कंपनी का चुन रहे हैं तो इस कंपनी का क्लेम सेटलमेंट रेशियो 97% है, इसका 99% है, इसका 99.5% है। अलग अलग वो आप देख सकते हो कि कौन किसका सबसे ज्यादा है। क्लेम सेटलमेंट रेशियो होता है सर कौन सी कंपनी के ने अगर उसके पास 100 क्लेम आए तो कितने परसेंट उसने क्लेम पास किया, मतलब लोगों का पैसा दिया और कितना रिजेक्ट कर दिया, वो होता है क्लेम सेटलमेंट रेशियो। दूसरी चीज, हम अगर इसको यहां पर दो करोड़ रुपए कर देते हैं तो दो करोड़ रुपए देने का मतलब, करने का मतलब इधर सोलह सौ पचास रुपए पर मंथ, इधर बारह सौ रुपए पर मंथ, ये चीजें आप देख सकते हो। प्रीमियम किसका कम पड़ रहा है वो भी देखना जरूरी है। प्लस ये सबसे बड़ा यहां पर लोचा है सर, यहां पर लोग गलती करते हैं। तो लोगों को लगता है कि लाइफ इंश्योरेंस ले रहे हैं तो मैक्सिमम के लिए ले लो सर, अस्सी पचासी साल के लिए ले लो। सर एक बात बताओ, आप जब मान लो कल को साठ के हो रहे हो और आपका बच्चा कमाने धमाने लायक हो चुका है, नेक्स्ट जनरेशन वो, तो आप कल को किसी वजह से ना भी रहे तो आपका पैसा अगर उसको ना भी मिले तो भी कोई दिक्कत नहीं है। सर इंश्योरेंस तो तब के लिए होता है ना कि हमारी फैमिली की इनकम कुछ है नहीं, हम ना रहे तो उस, उसका क्या होगा, है ना। तो आप साठ साल के हो चुके हो, फैमिली आपकी इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट हो चुकी है, तो आपका पैसा उनको ना भी मिले तो भी चलता है। तो इसलिए सर साठ साल का ही लेना मेरे हिसाब से ठीक है, उससे ऊपर का लेने का फायदा नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपकी फैमिली उस टाइम तक सिक्योर हो जाएगी, इंडिपेंडेंट हो जाएगी, पैसा कमाने लग जाएगी। अगर आपको लगता है कि नहीं भैया ऐसा कुछ नहीं है, तब तो सत्तर का लो, अस्सी का लो। जितना ज्यादा पॉलिसी टर्म करोगे उतना ज्यादा प्रीमियम आएगा, जितना कम रखोगे उतना कम प्रीमियम आएगा। ठीक है, बावन परसेंट आप सेव कर सकते हो। अच्छा, एड ऑन जरूर ले लेना, क्योंकि जब आप Term Insurance के साथ एड ऑन लेते हो, जैसे यहां पर देखो एक्सीडेंटल डेथ का आप कवर लेते हो या कुछ क्रिटिकल इलनेस का, सिर्फ एक सौ बाईस रुपए लग रहा है, सिर्फ अंठावन रुपए लग रहा है, छोटा सा, और ये बढ़ता भी नहीं कभी। जनरली लोग क्या करते हैं, मेडिकल इंश्योरेंस के साथ एड ऑन लेते हैं, उसका भी सर प्रीमियम बढ़ता रहता है, इसका नहीं बढ़ेगा सर, ये फिक्स हो जाता है एज के साथ। आपका अगर बीस साल की एज में आज आप जितना प्रीमियम दे रहे हो, लाइफ टाइम वही प्रीमियम रहेगा, बढ़ता नहीं है। मेडिकल इंश्योरेंस में बढ़ता चला जाता है, इसमें नहीं बढ़ता। सबसे अच्छा टर्म का ये है। इसीलिए तो मैं कहता हूं कि टर्म लेने का सबसे सही समय क्या है, जिस वक्त आपको पता चल रहा है टर्म के बारे में, वो सबसे ज्यादा सही समय है। जितना ज्यादा लेट होता चला जाएगा वो टर्म का प्रीमियम भी बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, आपकी एज बीस साल है तो ये सही समय, जितना कम समय में आप ले रहे हो वो सबसे बेस्ट है। ठीक है जी, और अगर कुछ भी ना समझ, समझ में आए तो शेड्यूल कॉल कर लेना, फ्री में आपको ये सब कुछ समझाएंगे, कौन सा बढ़िया है खराब है सब बताएंगे, और जरूरत पड़ी तो आपके घर पे आपको बता के जाएंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज sir, claim settlement ratio, free dedicated claim settlement. कई लोगों का मानना होता है कि ऑनलाइन है तो हम पैसा दे रहे हैं, कल को जरूरत पड़ेगी तो ऑनलाइन वाले थोड़ी आएंगे हमारे। सर आएंगे, यहां पर फ्री डेडिकेटेड क्लेम असेसमेंट मिलता है। ये एक डेडिकेटेड टीम है जो आपके क्लेम सेटलमेंट के लिए ही काम करती है, वो आपके क्लेम को सेटल करवाने में मदद करती है। तो ऐसा नहीं है कि ऑनलाइन है तो भैया ऑनलाइन वाले थोड़ी आएंगे, आएंगे, ऑनलाइन वाले आते हैं, डेडिकेटेड इसी काम के लिए हैं, ठीक है। अलग से हेल्पलाइन है, आप यहां पे सब कुछ पूछ सकते हो। रिफंड उफंड का भी ऑप्शन है, टेन परसेंट डिस्काउंट का भी ऑप्शन है। आपके सारे कॉल्स जो भी आप बात करोगे रिकॉर्डेड होते हैं, डेडिकेटेड क्लेम सपोर्ट है। और कुछ ना समझ में आए तो शेड्यूल अ कॉल, कहा गया शेड्यूल अ कॉल, सब कुछ पूछो, ठीक है। तो अब हम आते हैं बैक टू द टॉपिक. हमारा जो मेन मुद्दा था, जो समस्या हमने क्रिएट करी थी कि सर पंद्रह करोड़ हमारा दो करोड़ रुपए हो गया है, उसका क्या करें। सर उसका सोल्यूशन है step up SIP. Step up, step up का मतलब एक कदम आगे, एक कदम ऊपर, एक कदम आप। सर स्टेप अप SIP क्या कहता है कि आप जो भी अमाउंट डाल रहे हो, मान लो पांच हजार रुपए पर मंथ ही अगर आप डाल रहे हो, तो इस पांच हजार रुपए पर मंथ में हर साल एनुअल स्टेप अप करो। एनुअल स्टेप अप क्या होता है, अगले साल से आप दस परसेंट अपना बढ़ा देना। अभी पांच हजार रुपए पर मंथ डाल रहे हो, अगले साल से उसका दस परसेंट यानी कि पांच हजार पांच सौ पचपन सौ रुपए अगला डालना शुरू कर देना, उसका दस परसेंट अगले साल से फिर बढ़ा देना। सर अगर हम यही काम करते हैं तो पूरी काया पलट हो जाती है, हमारा रिटर्न लगभग डबल हो जाता है, कई बार तो और ज्यादा भी बढ़ सकता है। अब इसका कैलकुलेशन अगर हम करके देखें, सिर्फ दस परसेंट अगर हम हर साल, महीने नहीं साल भर बढ़ा रहे हैं, आप कहोगे दस परसेंट कहां से बढ़ाएंगे, इतनी इनकम तो बढ़ नहीं रही। तो सर थोड़ा काम करो, खुद पर मेहनत करो, इनकम बढ़ाने का सोचो। अगर आपकी साल भर में इनकम नहीं बढ़ रही ना, तो आप गलत जगह काम कर रहे हो या गलत काम कर रहे हो। कोई ऐसा काम ढूंढो जहां पर साल का दस नहीं सर, दस तो इन्फ्लेशन ही है, महंगाई है, आपकी सालाना कम से कम पच्चीस तीस परसेंट या चालीस परसेंट पचास परसेंट, मैं तो कहता हूं हर साल आपकी इनकम डबल होनी चाहिए। ऐसा कुछ काम करो, नौकरी चाकरी से नहीं हो रहा तो धंधा पानी शुरू करो, पार्ट टाइम में कुछ काम करो। सर अगर दस परसेंट इनकम बढ़ाने वाले काम पे आप कर रहे हो ना डेली हर साल, तो गलत काम कर रहे हो, चाहे जो भी काम कर रहे हो। मैं कहता हूं गलत है सर, वो छोड़ दो उसको। तो दस परसेंट भी अगर हमने इन्वेस्टमेंट अपना बढ़ाता है, बढ़ाते हैं और पंद्रह परसेंट ही रिटर्न मैं यहां पे रखता हूं, चालीस साल ही रखता हूं, तो सर जो हमने साढ़े पंद्रह करोड़ हमारे को उधर दिखा रहा था, यहां देखो और यही सर छत्तीस करोड़ रुपए हो चुका है, यानी कि डबल से भी ये ऊपर चला गया। पंद्रह करोड़ का तीस लाख होता, तीस करोड़ होता है तो ये छत्तीस करोड़ है। लेकिन समस्या ये नहीं है सर, समस्या तो हमारी थी इन्फ्लेशन वाली, महंगाई वाली। इस छत्तीस करोड़ की औकात क्या है? इस छत्तीस करोड़ की औकात सर वो साढ़े पंद्रह करोड़ था तो दो करोड़ आ गया था। सर ये छत्तीस करोड़ है तो उसका लगभग मान लो तकरीबन ये चार करोड़ के आसपास आपको मिलना है। आप कहोगे फिर भी बहुत कम है। हाँ बहुत कम तो है, लेकिन आपने अपनी SIP का Return डबल करने के लिए कितनी कीमत चुकाई? क्या आपने अपना इन्वेस्टमेंट डबल किया? हाँ, क्या आपने अपना इन्वेस्टमेंट पांच हजार का दस हजार करना शुरू कर दिया? नहीं किया ऐसा सर। आपने अपना इन्वेस्टमेंट में सिर्फ दस परसेंट बढ़ाया है हर साल, वो भी हर साल सिर्फ दस परसेंट, हर साल सिर्फ दस परसेंट बढ़ा करके मेरा Return अगर डबल हो रहा है तो यह समझदारी वाली बात है ना। इसको Smart SIP कहते हैं, इसको स्टेप अप SIP कहते हैं। तभी मैंने कहा कि नॉर्मल SIP आपके साथ स्कैम करती नहीं है, स्कैम जैसा आप फील कर सकते हो, लेकिन छोटा सा ट्वीक अपना के, छोटा सा ये ट्रिक अपना करके आप भैया अपना Invest, अपना Return डबल कर लेते हो। आप यहां पे इन्फ्लेशन कैलकुलेट भी कर सकते हो सर। इन्फ्लेशन कैलकुलेटर आप गूगल में सर्च करोगे ना तो आपको कई सारे टूल मिल जाएंगे। यहां पे पहला वाला लिंक है। अब मैं जैसे यहां पे डाल के डालूं एक लाख रुपए, अगर कोई आज के समय में पचास हजार रुपए महीना कमा रहा है, पांच हजार पचास हजार रुपए महीना कमा रहा है, मैं चालीस साल बाद का अगर कैलकुलेट करूं और छह परसेंट महंगाई दर में ले लूं, भविष्य में उसको पांच लाख रुपए महीना कमाना पड़ेगा वही लाइफस्टाइल फॉलो करने के लिए जो लाइफस्टाइल वो आज फॉलो कर रहा है चालीस साल बाद। क्या समझाने का मतलब क्या है सर, आज आप पचास पचास हजार रुपए कमा रहे हो, जो लाइफस्टाइल जितना खर्चा पाने, जो भी चीजें कर, कर पा रहे हो, सेम वही चीज कर पाने के लिए, सेम वही खाना पीना खाने के लिए, सेम वही लाइफस्टाइल फॉलो करने के लिए आपको पांच लाख रुपए पर मंथ कमाना पड़ेगा महंगाई के हिसाब से छह परसेंट। इसके अगर इसको ऊपर बढ़ा दो दस परसेंट आप अगर इसको कर दो तो देखो फिर क्या होता है। अगर दस परसेंट महंगाई मान लो तो बाईस लाख रुपए आपको कमाने की जरूरत है हर महीने, अगर आप आज पचास हजार रुपए पर मंथ कमा रहे हो। सर थोड़े थोड़े परसेंटेज बढ़ाने का देख रहे हो इंपैक्ट कितना बड़ा हो रहा है। यही तो कंपाउंडिंग होता है सर, कंपाउंडिंग यही होता है कि हम थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं अभी और समय के साथ वो कितना बड़ा महंगाई ये Return हमारे को बनता है। ठीक, इतनी बात समझ में आ रही है, इतनी बात समझ में आ रही है, इतनी बात समझ में आ रही है, ओके। अच्छा, एक चीज हमेशा ध्यान रखिए सर, स्टॉक मार्केट के साथ दो चीजें फॉर श्योर है। स्टॉक मार्केट गिरेगा, कब गिरेगा पता नहीं, किसी को नहीं पता, दुनिया में कोई नहीं बता सकता, एक साल बाद दो साल बाद कब गिरेगा पता नहीं। क्रैश होगा यह पक्का है।
और दूसरी चीज, क्रैश होके जितने पे गिरेगा ना सर, उसके डबल ये कुछ ही साल में निश्चित आएगा आएगा। कोविड में देखो सर, 12,000, 13,000, 15,000 पर मार्केट पर आ गया था, आज 21,000 क्रॉस कर चुका है, लगभग डबल के आसपास है। तो पैसा थोड़ा सा ना रिकरिंग डिपॉजिट कर करके थोड़ा सा फंड अलग रखो। जब भी मार्केट आपको लगता है ऐसा गिरता है ना, 10% मार्केट टूटा गिरा, 15% गिरा, थोड़ा थोड़ा पैसा उठा करके अपने इस SIP में अलग से आप डाल दिया करो। अच्छा, ये जो प्रोसेस करने का तरीका है, आप जिधर भी कर रहे हो, वैसे मैंने Angel One का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। अगर आपने अभी तक SIP शुरू नहीं करा तो Angel One Download करके आप अपना SIP शुरू कर सकते हो। और वैसे जहां से भी आप कर रहे हो वहां पे ऑप्शन होता है सर, आप अपने SIP पर क्लिक करोगे ना, वहां पे स्टेप अप करने का, एड ऑन करने का ऑप्शन होता है, आप ज्यादा फंड उसमें डाल सकते हो। तो जब भी मार्केट आपको 10% से ज्यादा गिरा हुआ दिखे ना सर, वो जो रिकरिंग डिपॉजिट थोड़ा सा कर रहे हो उधर से उठा करके इसमें डाल दिया करो फंड, क्योंकि इस बात से निश्चिंत रहो कि आज स्टॉक मार्केट कितना भी गिर रहा है सर, स्टॉक मार्केट का मतलब देश की इकोनॉमी, <laughs> स्टॉक मार्केट गिरा है तो कभी गिरा हुआ नहीं रहेगा, वो बढ़ेगा जरूर, बढ़ेगा जरूर, ये तय है। तो जितना भी आपको गिरा हुआ दिखे, कोविड में लोगों ने सोचा कि अब तो बर्बाद हो गया, दुनिया खत्म, अब तो कुछ नहीं बचा, आज देखो कहां चला गया स्टॉक मार्केट, डबल पे आ गया लगभग। तो इसलिए मार्केट गिरे तो थोड़ा थोड़ा इन्वेस्टमेंट एक्स्ट्रा कर दीजिए, लेकिन बढ़ने का मतलब ये नहीं कि हम अपना इन्वेस्टमेंट घटा दें, इस शुरुआत में बता चुका हूं मैं। अगेन फिर से वही बात पे आता हूं सर, इन्वेस्टमेंट हमारा पहला इन्वेस्टमेंट हमेशा ही Term Insurance होना चाहिए, उसके बाद SIP FSIP आता है। क्योंकि सबसे पहले ये चीज मान के रखो कि जिंदगी अगर ना रही तो परिवार का क्या होगा। पहले परिवार की सेफ्टी, वो वाला इन्वेस्टमेंट करना है Term Insurance में, उसके बाद SIP स्टॉक मार्केट जहां भी करना है। हमने Angel One का भी लिंक दे रखा है SIP करने के लिए, और पॉलिसी बाजार का भी लिंक रखा है, आप लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, पिन कमेंट में, कॉल कीजिए, समझिए कि कैसे कौन सा सही Term Insurance हमारे लिए है। तो आज के सेशन में अगर मजा आया, चीजें समझ में आई, तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए मजा आया, कुछ नया चीज सीखने को मिला। और अगर कुछ सवाल मन में पैदा हुआ तो जरूर जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। आगे किसी सेशन में वो सारे सवाल, मैं आपके सवाल कोई छोड़ता नहीं हूं, सारे सवाल मैं ले लेता हूं। आगे किसी सेशन में, किसी ना किसी सेशन में आ जाते हैं आपके सवाल, तो अपने सवाल कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइए।